हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आरजे के kitchen में रेनू की तरफ से आप सबको नमस्कार। दोस्तों, आज हम बनाएंगे Arabi ki sabji, जो कि बहुत ही हेल्दी होती है और ये बहुत ही स्वादिष्ट भी लगती है। आप इसको चावल या रोटी किसी भी तरीके से खा सकते हैं और हम इस तरीके से बनाएंगे कि इसे सभी पसंद करेंगे। तो चलिए, हमने ये आधा किलो अरबी लिया है, इसको हमने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है और अब इसको हम कुकर में डाल के इसको उबाल लेंगे। एक सीटी हम इसका लगाएंगे प्रेशर लगा के। इसमें हम एक गिलास पानी डाल देंगे और उसको हम बराबर कर लेंगे कि सब पानी में डूब जाए अच्छे से। और उसके बाद हम प्रेशर इसका लगा देंगे इस तरीके से और इसको हम हाई फ्लेम पे एक सीटी देने तक उबालेंगे। तब तक उबल रहा है तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। एक चम्मच हमने धनिया लिया, एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच काली मिर्च और ये एक, एक गांठ लहसुन है और ये थोड़ा सा अदरक है और ये तीन हरी मिर्च है। इसको हम मिक्सी जार में डाल के बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। इसमें हमने आधा कप पानी ऐड किया और ये हमने ग्राइंड कर लिया है, देखिए इस तरीके से। और ये इधर हमारा जो है कुकर एक सीटी दे दिया है, तो अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और ये थोड़ा सा इसका हम प्रेशर ऐसे चम्मच की सहायता से निकाल देंगे और उसके बाद इसको हम अब सारा गैस अपने आप निकलने देंगे। उसके बाद जब प्रेशर निकल जाए तो हम कुकर का ढक्कन खोल के सारा जो अरबी है उसको हम निकाल लेंगे और उसको हम ठंडे पानी से धो लेंगे। और देखिए ये उबल गया है। अब इसका छिलका जो है बहुत ही आराम से उतर जाएगा और बिल्कुल हाथ में बिल्कुल चनचनाहट खुजली जो भी होती है इसको छूने से वो कुछ नहीं होगा, बिल्कुल खटाई की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, नींबू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से जब आप बनाइएगा वो Arabi ki sabji बहुत ही टेस्टी होती है। देखिए छिलका भी कितना आराम से उतर गया है, आप देख लीजिए बहुत ही आराम से ये छिलका उतर जाता है। इस तरीके से हम छिलके को उतार लेंगे, ये देख लीजिए। इसी तरीके से हम सारा अरबी का छिलका उतार लिए हैं और अब इसको हम बीच से इस तरीके से हम चीरा लगा लेंगे और अगर लंबा है तो उसको हम बीच से दो पीस ऐसे कट कर लेंगे। दूसरे को भी हम इसी तरीके से कट कर लेंगे। ये देखिए ये ब-, ज़्यादा बड़ा नहीं है तो हम इसको दो ही पीस रहने देते हैं। और इस तरीके से हमने ये अरबी सारा ऐसे हमने काट लिया है। और अब हम कढ़ाई में तेल डाल के उसमें चुटकी भर नमक डालेंगे ताकि जब हम अरबी डालें तो उसमें चिपके नहीं। हाँ, अरबी को ठंडा हो जाने दीजिएगा तभी उसको फ्राई कीजिएगा। और ये देखिए हमने ये आधा अरबी इसमें डाल दिया है, तो इसको हम अब फ्राई करेंगे गोल्डन होने तक। इसको हम हाई फ्लेम पे ही ब्राउन सॉरी फ्राई करेंगे।
वरना ये अगर फ्लेम हल्का भी कम रहेगा तो फिर वो कढ़ाई में पकड़ने लगता है, इसलिए हाई फ्लेम पे हम इसके, इसको फ्राई करेंगे ताकि वो चिपके नहीं और इसकी एक परत बन जाती है हाई फ्लेम पे और ये अच्छे से फ्राई हो जाती है। देखिए कितना बढ़िया से फ्राई हुआ है, ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए ऐसे हम छान के निकाल लेंगे और बाकी जो बचा हुआ है अरबी उसको भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए ऊपर से लाल हो गया, अंदर बिल्कुल सॉफ्ट है ये। ये देख लीजिए कितना बढ़िया कलर आया है, बिल्कुल ही चिपचिपाहट नहीं है। और उसमें तेल में थोड़ा सा एक चम्मच तेल हमने और ऐड किया और उसके बाद उसमें हमने एक चम्मच जीरा ऐड कर दिया। ये हमने एक प्याज जो है, बड़ा सा प्याज था, उसको हमने छोटा छोटा पीस काट लिया है, इसमें हम ऐड कर देंगे प्याज को और इसको हम चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई करेंगे। इस तरीके से हम इसको भूनते रहेंगे, चलाते रहेंगे ताकि पूरी प्याज जो है एक समान भुने, वरना एक तरफ भुन जाएगी, एक तरफ कच्ची रह जाएगी, या कोई भुन जाएगा कोई कच्चा रह जाएगा, इस तरीके से हो जाता है। इसलिए हम प्याज को हमेशा चला के ही भूनना चाहिए। एक तेज़पत्ता भी हमने बाद में ऐड कर दिया है क्योंकि हम भूल गए थे उसको डालना। और इसको हम देखिए गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। अभी हमारा प्याज भून चुका है तो जो हमने मसाला पीस के रखा था उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको चला के मीडियम फ्लेम पे अब हम इसको मसाले को अच्छे से भूनेंगे। और जो मिक्सी जार में लगा हुआ मसाला है उसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसमें इसको ऐड कर देंगे इस तरीके से। और इसके बाद जो है हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे और फिर उसके बाद हम इसको मसाले को भूनेंगे। इसको इतना भूनना है कि इसका पानी पूरा मसाले का जो है सूख जाए। इस तरह चलाते हुए मस-, मसाले को मीडियम फ्लेम पे ही हम भूनते रहेंगे। ये देखिए पानी बिल्कुल इसका सूख चुका है मसाले का। इसको थोड़ा सा और भूनते हैं चलाते हुए। मसाला जब अच्छी तरह से भून जाता है तो सब्जी उसकी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, इसलिए मसाले को बहुत ही अच्छे से भूनना चाहिए। देखिए अब ये मसाला भून चुका है तो हमने एक टमाटर रखा है, उसको काट के उसको अभी हम इसमें ऐड कर देंगे और उसके बाद हम इसमें नमक स्वाद के अनुसार इसमें डाल देंगे। और फिर हम इसको, जिससे कि नमक डाल देने से टमाटर अच्छे से गलेगा, और फिर हम इसको टमाटर के गलने तक इसको हम मसाले को फिर भूनेंगे हम।
देखिए, टमाटर लगभग गल चुका है। ये देख लीजिए, थोड़ा बहुत रह गया था। तो टमाटर जल जब बिल्कुल भुन चुका है तो अब इसमें हम करीब एक गिलास पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। सॉरी, एक गिलास नहीं, हाफ गिलास ये हमने ऐड कर दिया है। मसाले को हम अच्छे से मिला देंगे। जब मसाले में उबाल आ जाए तो उसके बाद जो हमने अरबी फ्राई करके रखी है उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। और उसके बाद हम इसको मीडियम फ्लेम पे करीब पाँच मिनट तक हम ढक के पकाएंगे, क्योंकि अरबी तो पहले से ही पकी हुई है, बस थोड़ी सी ग्रेवी में उसको मिल जाना है, इतना ही हम पकाएंगे। और ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और देखिए इसकी ग्रेवी बिल्कुल गाढ़ी हो गई है। तो अब ये मस बिल्कुल तैयार हो गया सब्जी। तो अब इसमें थोड़ा सा हम कसूरी मेथी लेके उसको हम ऐसे क्रश करके उसमें ऐड कर देंगे। अब गैस का फ्लेम जो है हमने लो कर लिया है और इसके बाद थोड़ा सा हम गरम मसाला ऐड कर देंगे और इसको हम करीब दो मिनट तक ऐसे लो फ्लेम पे ही पकाएंगे। देखिए अब दो मिनट हो चुके हैं, मसाला भी बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें हम धनिया का पत्ती जो है हम उसको ऐड कर देंगे और इसको हम मिला देंगे और गैस का फ्लेम जो है ऑफ कर देंगे, क्योंकि हमारा ये अरबी का सब्जी बिल्कुल रेडी हो गया है। और ये देखिए कितना ज़बरदस्त बनी है। या आप इसे चावल या रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त बनी है ये Arabi ki sabji. इस तरीके से बनाइएगा तो कोई क्यों नहीं खाएगा। बिल्कुल ये गला नहीं काटता है और नहीं इसको छिलने में परेशानी हुई। तो दोस्तों, अगर आपको ये Arabi ki sabji पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसको लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा। और इतना ध्यान से आपने देखा हमारे वीडियो को, वीडियो पसंद आया तो आप अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि जब हम नए नए recipe बनाएं तो बिल्कुल देसी स्टाइल में वो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और देखिए ये कितनी ज़बरदस्त ये सब्जी बनी है अरबी की। इसमें इसको खाने में बहुत ही स्वादिष्ट आता है। इसको बड़े बच्चे बहुत ही चाव से खाएंगे। Thank.